चलिए आगे बढ़ते हैं, रुख करते हैं एक और अहम खबर का, और ये खबर है वैक्सीनेशन से जुड़ी हुई। आपको बता दें कि विपक्षी पार्टियां अब एक साथ आ चुकी हैं फ्री वैक्सीनेशन के मुद्दे पे। जी हां, देश भर में कोरोना महामारी के बढ़ते प्रकोप के बीच में तेरह विपक्षी पार्टियां ऐसी हैं जिनके नेताओं ने मिलकर केंद्र सरकार से ये अपील की है कि पूरे देश में फ्री Vaccination drive को चलाया जाए। एक साझा बयान में नेताओं ने केंद्र सरकार से अस्पतालों में निरंतर ऑक्सीजन सप्लाई की भी मांग की है। और इस साझा बयान में आपको बता दें कि किन किन लोगों का नाम शामिल है। कई बड़े नेता हैं जैसे कि कांग्रेस अध्यक्ष सोनिया गांधी, एनसीपी अध्यक्ष शरद पवार, महाराष्ट्र के मुख्यमंत्री उद्धव ठाकरे, बंगाल की मुख्यमंत्री और टीएमसी सुप्रीमो ममता बनर्जी और ऐसे ही कई बड़े नेता हैं जो कि इस खत पर जिनका की हस्ताक्षर है। और ये दो बड़ी मांगे उठाई गई हैं, जिसमें कि पहली मांग ये है कि पूरे के पूरे देश देश में कोरोना का जो टीकाकरण है वो मुफ्त अभियान चलाया जाए केंद्र सरकार द्वारा। और दूसरी बड़ी चीज जो कि विपक्षी पार्टियों ने उठाई है मांग, जिसकी वो ये है कि ऑक्सीजन की जो समस्या है उसका समाधान किया जाए और ऑक्सीजन की अनइंटरप्टेड सप्लाई हर राज्य को, हर अस्पताल को मिले।